आज बनाते हैं सत्तू पूड़ी और उसके साथ बैंगन का भरता। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और इस तरह से अगर आप बनाएँगे ना तो और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर में सबको पसंद आने वाला है। और बनाना उतना भी टफ नहीं है, हाँ थोड़ा सा इंग्रेडिएंट ज़्यादा लगता है बट खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप देख सकते हैं, देखने में ही पता चल रहा होगा कैसे फूला हुआ बना है। और ये गेहूं के आटे से बना है, बिल्कुल भी मैदा इसमें नहीं है, तो हेल्दी भी है। तो आप वीकेंड में ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और साथ में बैंगन का भरता। तो ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं इसके अंदर कैसे सत्तू चारों तरफ इवेनली फैला हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम आटा लगा लेंगे। तो आटा लेंगे, उसमें नमक डालेंगे और ऑयल डालेंगे टू टीस्पून या फिर घी भी डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है। अब इसका आटा लगाएंगे बिल्कुल सॉफ्ट, हार्ड नहीं लगाना है क्योंकि ये हम लिट्टी नहीं बना रहे हैं, ये सत्तू पूड़ी बना रहे हैं, तो वो ठंडा होने के बाद सॉफ्ट रहेगा अगर ऐसे बनाएंगे तो। आटा गूँथने के बाद बैगन ले लेंगे, ये भरता वाला बैगन है, और इसको ऐसे कट कर लेंगे। और बीच में आप चेक कर लीजिए कि कीड़ा वगैरह तो कुछ नहीं है, क्योंकि कभी-कभी कीड़ा निकल जाता है, तो कट करने से वो भी पता चल जाएगा। और ऊपर से हल्का सा ऑयल लगा देंगे, जिससे कि जब हम पकाएंगे तो गैस का जो बर्नर है वो ज़्यादा डर्टी नहीं होगा, गंदा नहीं होगा और ये अच्छे से पकेगा। मीडियम फ्लेम पर बैगन को और साइड में टमाटर रख देंगे और लहसुन रख देंगे, जिससे कि वो भी दोनों पक जाएगा। लहसुन ऐसे पकाएंगे तो इसमें स्मोकी फ्लेवर आता है, तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरह से हम इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से बर्न होने तक, इसका जब तक बाहर का जो स्किन है बर्न ना हो जाए, अच्छी तरह से जल ना जाए, अंदर से अच्छी तरह से तभी कुक होगा। ये श्रिंक होते जाएगा धीरे धीरे। लहसुन पक गया है, उसको मैंने हटा लिया है। अब आलू ऐसे ये बॉयल किया हुआ है कुकर में, बट थोड़ा सा ऐसे फ्लेम पर रखेंगे तो स्मोकी फ्लेवर आएगा, जो खाने में टेस्टी लगता है। गांव में जैसे आग के अंदर पकाते हैं ना, बिल्कुल वैसा आएगा टेस्ट इसका। तो अब ये तीनों पक चुका है, तो इसको निकाल लेते हैं और ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद उसको छीलेंगे। फिर आप सत्तू बना लेते हैं। तो चना का सत्तू मैंने लिया है, फिर बारीक कटा हुआ लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया, फिर नमक स्वाद के अनुसार। उसके बाद अजवाइन डालेंगे हाफ टी स्पून, फिर कलौंजी डालेंगे, मंगराइल भी बोलते हैं इसको, हाफ टी स्पून। ये सत्तू में ज़रूर डालना होता है, तो इसे बिल्कुल भी आप स्किप ना करें। हाँ, लहसुन नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हैं, बट अगर खाते हैं तो लहसुन, अदरक और बारीक कटा हुआ प्याज ज़रूर डालें। अब इसमें डालेंगे सरसों का तेल। फिर जो भी आपके पास अचार अवेलेबल हो उसका थोड़ा सा मसाला और नींबू का रस, इससे बहुत ही चटपटा बनता है ये। तो अचार का मसाला ज़रूर डालिएगा। अब अच्छी तरह से इसको हाथों से ऐसे मिक्स कर लेंगे। पानी नहीं डालना है बिल्कुल भी। अब इसको साइड में रख लेते हैं और चोखा को फ्राई कर लेते हैं, बैंगन का भरता। तो जब हमने लहसुन पकाया था उसको मैंने बारीक काट लिया है, हरी मिर्च भी काट लिया है, अदरक और एक छोटे साइज़ का प्याज। तेल को गरम करेंगे, उसमें पहले हरी मिर्च डालेंगे, हल्का सा जब ये ब्राउन हो जाएगा उसके बाद लहसुन और अदरक डालेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है क्योंकि लहसुन पहले से ही हमने पका लिया था। अब इसमें डालेंगे प्याज, इसको भी हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। ये बैगन का भरता बहुत ही टेस्टी लगता है, आप चावल दाल के साथ भी सर्व कर सकते हैं, फिर ऐसे भी पराठा के साथ। और अभी ठंड के टाइम में बैगन भी बहुत ही अच्छा मिलता है भरता वाला, और सत्तू पूरी ठंड में बहुत ही अच्छा लगता है। तो बिहार में तो फेमस है, तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब जो हमने बैगन पकाया हुआ था, टमाटर और आलू को छीलकर अच्छे से मैश कर लिया है ठंडा होने के बाद। अब उसको डाल लेंगे इसमें। इसको बस दो मिनट के लिए और फ्राई करेंगे। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, क्योंकि पहले मैंने इसमें नमक नहीं डाला हुआ है। आप जब मैश करें उस टाइम भी नमक डाल सकते हैं। और ग्रीन चिली सत्तू या फिर भरता में आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बहुत ही बेसिक मसालों से ही ये बनता है, ज़्यादा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं होती है। बस अदरक लहसुन ही इम्पोर्टेंट है भरता में भी और सत्तू में भी। अब हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। भरता रेडी है। उसके बाद जो हमने सत्तू बनाकर रखा है आटा गूँथ के, फिर सत्तू पूड़ी बना लेते हैं।
बस इसको साइड में रख देते हैं। आटा जो हमने लगाया था उसका एक एकदम स्मूथ सा बॉल बना लेंगे, क्योंकि इसको पूरी की तरह बेलना है तो बहुत बड़ा सा लोई नहीं लेना है। अगर आप लिट्टी बना रहे हैं तो बड़ा सा ले सकते हैं, बट इसे पतला सा बेल के पूरी के तरह बनाना है तो छोटा सा लेंगे और उसको इस तरह से गोल कर लेंगे। बीच में सत्तू डालेंगे और ऐसे प्रेस करते हुए इसको बंद करेंगे। ठंड के टाइम में सत्तू पूड़ी या फिर आलू पूड़ी या फिर लिट्टी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो वीकेंड में एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा जब भी आपके पास थोड़ा टाइम हो एक्स्ट्रा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और बहुत जल्दी भी नहीं बनता है, थोड़ा सा टाइम लगता है। अब इसको हम ऐसे बेल लेंगे। हल्के हाथों से बेलना है ताकि ये फटे नहीं, क्योंकि इसमें सत्तू बहुत ही अच्छी मात्रा में मैंने डाला है। और इस तरह से आप मैदा का भी बना सकते हैं, मैंने गेहूँ के आटे से बनाया है। अब तेल को गरम करेंगे और फिर फ्लेम को मीडियम कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से फूले और क्रिस्पी बने। अगर आप गेहूँ के आटा से बना रहे हैं तो गर्मा गर्म जब खाएंगे तो बहुत ही क्रिस्पी लगता है, और ठंडा होने के बाद भी अगर लंच में दे रहे हैं टिफ़िन में तो ये सॉफ्ट रहता है, कड़ा नहीं, बिल्कुल भी कड़ा नहीं होगा ये। तो आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं बनाकर। ऐसे भी धनिया के चटनी के साथ इसे दे सकते हैं, अगर भरता बनाने का टाइम नहीं है तो तब भी ये टेस्टी लगता है। और बहुत ही अच्छी तरह से जैसे नॉर्मल प्लेन पूड़ी फूलता है उस तरह से ये फूल जाता है। बस उसे सील अच्छे तरह से करना है ताकि ये तेल में डालने के बाद फटे नहीं और अच्छी तरह से फूले। और फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है, हाई बिल्कुल भी नहीं रखना है। इसी तरह से बाकी का भी पूरी हम फ्राई कर लेंगे। देखिए किस तरह से ये फूला हुआ है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये सत्तू पूड़ी और उसके साथ में बैंगन का भरता और धनिया का चटनी भी आप सर्व कीजिए साथ में। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी जो भी रेसिपी आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। और ये ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। Thank you.